हेलो नमस्कार सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है BSc PRO CLASSES में और आपके लिए एक नई वीडियो लेके आ गया हूं। और इस वीडियो के माध्यम से आज अपन बात करेंगे कि ये देखो भाई, अब जितनी भी यूनिवर्सिटी है राजस्थान में जिसका अपन पढ़ाते हैं, जैसे खासकर बात करूं मैं राजस्थान यूनिवर्सिटी की, मत्स्य की, ब्रज की और शेखावाटी की, चार यूनिवर्सिटी का अपन सिलेबस जो है कवर करवाते हैं। तो अब आपको पता है कि उनका जो टाइम टेबल है वो रिलीज हो गया है। देखो राजस्थान का टाइम टेबल आ गया, सत्रह तारीख से इनके एग्जाम है, ठीक है। ब्रज वालों का टाइम टेबल आ गया जो कि अपने पाँच तारीख से एग्जाम है, पाँच मई से एग्जाम है, ठीक है। बाकी मत्स्य और शेखावाटी यूनिवर्सिटी है, इनका भी शायद टाइम टेबल आ जाएगा जल्दी ही और मई में आपकी एग्जाम होने वाली है। तो आज की इस वीडियो में मैं कवर करूंगा कि BSc 3rd year जो आपकी मैथमेटिक्स है, जिसमें आपके पेपर तीन पेपर आते हैं, एक आपका एल्जेब्रा, एक आपका कॉम्प्लेक्स और एक आपका डायनेमिक्स। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अब जगे हैं, क्योंकि आपको पता है भैया अब जो एग्जाम का टाइम है बहुत कम बचा है, लगभग दस से पंद्रह दिन मानो आप, इतना टाइम आपके एग्जाम के लिए बचा है। तो अब ये जो पंद्रह दिन है इसमें हम तैयारी कैसे करें, और मैं लेके चलूंगा कि जिन बच्चों ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, ये मान लो कि अभी वो जीरो हैं एकदम, और अब वो चाहते हैं कि मैं पंद्रह दिन में कैसे पढ़ूं, कैसे पास हूं, तो उन्हीं के लिए अपन बात करेंगे। और खासकर जो बच्चे पहले से पढ़ रहे हैं वो तो इसके अंदर इंक्लूड हो ही गए हैं, तो उनके लिए भी बात करेंगे कि वो प्रिपरेशन कैसे करें, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। BSc 3rd year mathematics, ठीक है, लास्ट पंद्रह दिनों में तैयारी कैसे करें। अब प्यारे बच्चों पहले तो मैं आपके दिमाग में जो कीड़ा है ना, या फिर दिमाग में जो आपकी साइकोलॉजी बनी हुई है उसको दूर कर दूं। अब क्या सोच रहे हैं बच्चे, भाई ब्रज वाले बच्चे तो सोचे ही नहीं, क्योंकि उनकी एग्जाम तो पाँच मई से है, पाँच मई से केमिस्ट्री की है और लगभग नौ ता-, नौ मई से आपकी, आ, मतलब आपकी एग्जाम है। तो ब्रज वाले जो बच्चे हैं ना वो तो भैया अभी से, आज से ही तैयारी स्टार्ट कर देना, ठीक है, जिन्होंने नहीं करी है और शायद तैयारी स्टार्ट कर ही दी होगी उन्होंने तो, ठीक है। बात करते हैं आर यू मतलब शेखावाटी की। मैं बात करता हूँ आर यू वाले बच्चों की, तो उनकी जो एग्जाम है ना, आपको पता है सत्रह मई से एग्जाम स्टार्ट है, ठीक है। तो अब बच्चे क्या सोच रहे हैं कि सर आज छब्बीस तारीख हुई है, छब्बीस अप्रैल है, तो अभी तो ये मान लो कम से कम बीस दिन बाकी हैं, लेकिन बीस दिन तो आप गिन के चलो ही मत हो, क्योंकि देखो भाई आज छब्बीस तारीख हो गई ना, तो आज का दिन भी गिन लो, चलो तो पांच दिन तो हो गए अप्रैल के और दस दिन हो गए मई के, तो ये गिनो आप पंद्रह दिन, ठीक है। तो पंद्रह दिन एटलीस्ट आपके पास में आज से हैं, अभी से पंद्रह दिन आपके पास लास्ट बचे हुए हैं मैथमेटिक्स पढ़ लो, चाहे फिजिक्स पढ़ लो, सभी की तैयारी के लिए पंद्रह दिन बचे हैं। बाकी के जो पंद्रह दिन, यानी कि आप देखो पंद्रह मई से लेकर जो आपके सत्रह मई के एग्जाम है, तो इनमें तो फिर देखो भैया आपको वापस जो है प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि जो पाँच दिन है इसके अंदर जो भी आपने पढ़ा है इसको वापस से आपको तैयार करना पड़ेगा। तो उसके लिए तो उन दिनों को तो आप गिनो ही मत बिल्कुल भी, ठीक है। तो प्यारे बच्चों अब मैं यहाँ पे बताता हूँ आपको सीधा सा जुगाड़ और सिंपल सा जुगाड़ कि भैया अब हमारे पास पंद्रह दिन बचे हैं तो हम क्या करें। भाई देखो साफ सी बात है, BSc 3rd year के लिए आपके यहाँ पे तीन पेपर हैं। भाई पहला आपका आता है एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा का, ठीक है, यह आपका आता है पेपर नंबर फर्स्ट, ठीक है, Math में। सेकंड पेपर आपका है कॉम्प्लेक्स का, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, ठीक है, ये आपका है पेपर नंबर सेकंड। आपको भी पता है कि इन दोनों की जो एग्जाम है वो एक दिन लगेगी, एक साथ लगेगी, ठीक है, चाहे तेईस तारीख को एग्जाम है तो तेईस तारीख को इनकी एग्जाम लगेगी, ठीक है। और आपका तीसरा पेपर है डायनेमिक्स का, ये आपका है पेपर नंबर थर्ड, ठीक है। प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि BSc 3rd year वाले बच्चों के लिए मैंने अभी आज 26 तारीख होगी ना, आज 26 तारीख के दिन तक मैंने एल्जेब्रा और कॉम्प्लेक्स दोनों पेपरों के लिए जो आपकी रिवीजन मैराथन क्लासेज हैं वो मैंने कंप्लीट करवा दी हैं। और आज से ही 26 तारीख से ही आपकी जो डायनेमिक्स की क्लास है, पेपर नंबर जो आपका थर्ड है, डायनेमिक्स की क्लास आज से ही 11 बजे स्टार्ट है, जो कि एप्लीकेशन पे चल रही है। तो मैं प्यारे बच्चों आपको बता दूं कि जो आपका एल्जेब्रा है, ठीक है, जो आपका पेपर फर्स्ट है, इस पेपर फर्स्ट के अंदर, पेपर फर्स्ट के अंदर मैंने आपको तीन यूनिट करवाई है। यूनिट नंबर फर्स्ट करवाई है आपको, ठीक है, ग्रुप वाली। यूनिट नंबर मैंने आपको सेकंड करवाई है, ठीक है, होमोमॉर्फिज्म वाली। और यूनिट नंबर थर्ड जो आपकी फील्ड है, सब फील्ड है, इंटीग्रल फील्ड है, सब मैंने आपको करवाया, यानी कि तीन यूनिट मैंने करवाई है और तीनों यूनिट की मैंने रिवीजन क्लास चलाई है, मैराथन क्लास। अब प्यारे बच्चों रिवीजन क्लास मैराथन क्लास से फायदा क्या है कि इसमें क्या है कि बड़ी बड़ी क्लासेज हैं, ठीक है, और क्या है कि भाई जितनी भी बड़ी बड़ी यूनिट है उनको मैंने दो दो तीन तीन लेक्चर के अंदर समाप्त कर दिया है। हालांकि लेक्चर बड़े बड़े हैं, दो दो घंटे तीन तीन घंटे के लेक्चर हैं, लेकिन मैंने उनको कम टाइम में मतलब पूरा कवर कर दिया है। तो ये सोचो कि अब जो आपके पास टाइम बचा है ना, उस टाइम में आप रिवीजन क्लासेज को पढ़कर ही पास हो सकते हो। अगर आप मान लीजिए किसी भी इंस्टीट्यूट के आप कोर्स ज्वाइन करते हो जिसमें पूरी क्लासेस अवेलेबल हैं, चाहे मान लीजिए कि कोई कोर्स बीस हज़ार रुपये का कोर्स है और वो आपको हज़ार रुपये मिल रहा है, ठीक है, तब भी उस कोर्स को परचेज करके आप पास नहीं हो पाओगे। लास्ट टाइम पे आप तैयारी नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको पता है कि उसके कोर्स के अंदर आपको पता है जो भी लंबी लंबी क्लासेज है, मतलब तीस तीस लेक्चर है, चालीस चालीस लेक्चर एक यूनिट के अंदर है, तो उसको आप कवर नहीं कर पाओगे और टाइम आपके पास इतना नहीं है। मैंने आपको इतना सेलेक्टेड मैटर दे रखा है, ये मानो कि चलो कि अब यहाँ पे पेपर नंबर फ़र्स्ट आपके पास में है, तीन यूनिट मैंने करवा रखी है, ठीक है। मान लो तीन यूनिट भी आपने नहीं पढ़ी तो आप एक और दो पढ़ लो, इतनी भी आपकी इच्छा नहीं है तो केवल एक यूनिट पढ़ लो, पास आप यहीं से हो जाओगे। और मैं कह रहा हूँ, मैं यहाँ पे लगभग है ना मोस्टली पास की वीडियो बनाता हूँ, ठीक है भाई, पास कैसे हुए जाए, मतलब इस प्रकार की वीडियो बनाता हूँ। लेकिन ये मान के चलो कि ये जो आपके पास में परसेंटेज बनाने का मौका है ना, ऐसा मौका आपके पास में दोबारा नहीं आएगा। क्योंकि ये मान चलो कि अगर जिस बच्चे ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा ना, वो परसेंटेज भी बना सकता है। सेवेंटी प्लस परसेंटेज की तो मैं गारंटी लेता हूँ, लास्ट पंद्रह दिन पढ़कर वो बच्चा सेवेंटी प्लस बना सकता है BSc 3rd year के अंदर, अगर जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा वो तैयारी करता है तो। तो पेपर नंबर फ़र्स्ट के अंदर ये क्लासेज आपको अवेलेबल हैं एप्लीकेशन पे। एप्लीकेशन आप डाउनलोड करो प्ले स्टोर से, वहाँ से आप डाउनलोड करोगे लॉगिन करने के बाद में जैसे आप पेपर नंबर फ़र्स्ट एल्जेब्रा पे क्लिक करोगे ना, तो जितने भी क्लासेज आपकी हैं वो तो है ही रिकॉर्डेड पहले वाली, तो उसके साथ साथ में आपको रिवीजन क्लास का एक सेक्शन दिखेगा, उस क्लास में आपको तीनों यूनिट की आपको रिवीजन क्लास मिलेगी। पेपर नंबर आपका जो सेकंड है आपका कॉम्प्लेक्स, उसके अंदर मैंने आपको यूनिट नंबर फ़र्स्ट करवाई है, ठीक है, और यूनिट नंबर मैंने आपको फोर्थ करवाई है। अब जो आपकी इच्छा हो परसेंटेज बनानी है दोनों पढ़ो, मैं कह रहा हूँ चालीस में से पैंतीस प्लस नंबर आपके आराम से आएँगे कॉम्प्लेक्स के अंदर, जैसे मैंने पढ़ा रखा है। मैटर इतना कंप्लीट पढ़ा रखा है, ये मान लो कि आपको कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। Unit number first, unit number fourth पढ़ा रखी है, यहाँ पे भी रिवीजन क्लास में जाके चेक कर सकते हो। और आज है छब्बीस तारीख, और छब्बीस तारीख से मैंने आपकी जो डायनेमिक्स है इसको मैंने स्टार्ट करी है। इसके अंदर मैं आपको बताऊं कौन कौन से यूनिट करवाऊंगा। इसमें करवाऊंगा सबसे पहले मैं यूनिट नंबर थर्ड करवाऊंगा जो सबसे सिंपल है, उसके बाद में यूनिट नंबर मैं सेकंड करवाऊंगा, ठीक है, उसके बाद में यूनिट नंबर फ़र्स्ट करवाऊंगा। तो भाई जिस बच्चे को पास होना है वो आराम से यूनिट नंबर थर्ड को पढ़ लेगा, सेकंड को पढ़ लेगा, और जिसको परसेंटेज बनानी है यूनिट नंबर फ़र्स्ट भी पढ़ लेगा। ये तीनों यूनिट मैं करवाऊंगा और ये मैं पाँच तारीख से पहले पहले करवा दूंगा, क्योंकि ब्रज वालों के पाँच तारीख से एग्जाम है तो उनसे पहले पहले मैं इनको करवा दूंगा। तो ये रहा अपना मैथ का पूरा कंप्लीट सिस्टम। अब प्यारे बच्चों, जिसको भी मान लीजिए कि अब ये मैराथन क्लास चाहिए, ठीक है, कैसे परचेज करनी है, क्योंकि आपको पता टाइम कम है आपके पास में, और मैं कह रहा हूँ ना, देखो विश्वास की बात तो ऐसी है कि भैया अपना देखो और बात मैं बता दूं कि अपना जो ये सिलेबस है, ये सिलेबस आपको एप्लीकेशन मिलेगा और इसकी जो फीस है ना, फीस मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये फीस है, जिसके अंदर आपको मैथ के तीनों पेपर मिलेंगे, ठीक है। इसके साथ साथ में प्लस आपको पुरानी जो रिकॉर्डेड वीडियो है वो भी मिलेगी, साथ में आपको नोट्स मिलेंगे और वो भी शानदार अल्टीमेट नोट्स मिलेंगे आपको, ठीक है। तो ये हमारे पास में कंटेंट अवेलेबल है। शायद ऐसा कंटेंट अगर आप यहाँ पे दस हजार रुपये, चलो दस तो ज़्यादा हो गए, लेकिन पाँच हजार रुपये भी खर्च करोगे ना आप मैथ के लिए, तब भी आपको ऐसा कंटेंट नहीं मिलेगा। और अगर ऐसा मैं बोल रहा हूँ ना तो कुछ कारण होगा उसके पीछे, हमारा कंटेंट ऐसा है और ये शायद आप पे बच्चों से पूछ भी सकते हो जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ में अब ये जो कोर्स आपका है इसको आप कैसे परचेज करोगे, उसका एक सिंपल सा स्टेप है। आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से BSc PRO CLASSES के नाम से। जैसे आप लॉगिन करोगे सिंपल आपको एक फोल्डर दिखेगा मैथ का, मैथ पे क्लिक करोगे, मैथ पे क्लिक करते जस्ट साइड में जाओगे ना आप, ऊपर स्क्रॉल करोगे कंटेंट का सेक्शन दिखेगा, कंटेंट के सेक्शन में फर्स्ट सेकंड थर्ड पेपर दिखेगा आपको, ठीक है। फर्स्ट सेकंड थर्ड पेपर में जैसे आप फर्स्ट पे क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपको नीचे की साइड में जाओगे ना, बिल्कुल बॉटम में देखना, नीचे की साइड में दिखेगा रिवीजन क्लास का एक सेक्शन, और वही आपका काम का है क्योंकि उसके अलावा और कोई काम का नहीं है। और तरीका क्या है पढ़ने का, पढ़ने का सिंपल तरीका ये है कि रिवीजन क्लास आपकी बड़ी क्लास है, ठीक है। रिवीजन क्लास सामने चलाओ, बढ़िया एयरफोन लगाओ, उसके साथ साथ में जो आपके नोट्स मैं आपको जो प्रोवाइड करवाऊंगा उसकी प्रिंट आउट निकलवा के नोट्स को फटाफट ढंग से समझते हुए चलो, समझते हुए चलो, और लास्ट दस तारीख तक आप समझते हुए चलना, और फिर दस तारीख के बाद में जितना पढ़ लिया आपने उसका रिवीजन कर लेना। इसकी मैं गारंटी देता हूं सौ परसेंट। देखो भाई कुछ कारण है इसके पीछे बता रहा हूं मैं, सौ परसेंट गारंटी है। अगर जो बच्चा अभी भी आज से कनेक्ट होता है ना, ये मान के चलो कि वो बच्चा जरूर से जरूर पास होगा BSc 3rd year के अंदर, इसकी मैं गारंटी देता हूं आपको। लेकिन शर्त क्या है कि जैसे मैं पढ़ाऊं ना वैसे पढ़ना पड़ेगा उसको, ठीक है। तो भाई जिन बच्चों को BSc 3rd year वाले बच्चों को कुछ भी हेल्प चाहिए, कुछ भी मतलब ये मान लो कि कंप्लीट मैटर आपके लिए मैथ का अवेलेबल है, इसी प्रकार मैं एक वीडियो बना दूंगा आपका, आ, वो फिजिक्स के ऊपर रहेगा। तो फिजिक्स में भी मैं आपको क्लियर कर दूंगा कि भाई कौन कौन सी यूनिट मैंने करवा रखी है, कौन कौन सी आ, मतलब अपन करने वाले हैं, तो वो मैं बता दूंगा आपको। बाकी फिजिक्स में भी जो आपके दो पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं, न्यूक्लियर आपका और एक आपका जो पेपर है क्वांटम वाला, और आपका सॉलिड बचा हुआ है। तो ये मान लो कि ये भी आपका पाँच तारीख से पहले पहले कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और ये थी रिवीजन क्लास की बात। बाकी पुराना कंटेंट तो अपने पास अवेलेबल है ही रिकॉर्डेड में, लेकिन रिवीजन क्लास इस टाइम इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी को पढ़कर बच्चे पास हो सकते हैं और परसेंटेज भी बना सकते हैं, ठीक है। तो प्यारे आज के, आज की वीडियो में इतना ही, और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत। और इसी प्रकार आपका जो सपोर्ट है वो बनाए रखिए। धन्यवाद।